तो पटवारी भाइयों, आपका स्वागत है plus ACADEMY में। ये पटवारी के लिए स्पेशल क्लास है दोस्तों। बहुत सारे बच्चों का कमेंट आते हैं मुझे यार, reasoning जब भी पढ़ाता हूँ कि सर इनपुट आउटपुट पढ़ा दीजिए सर, क्योंकि हमारे पटवारी के अंदर सर ये अक्सर पूछा जाता है और कभी कभार इससे दोस्तों पांच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सही सुन रहे हैं आप, पांच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब मेरा आपसे वादा है दोस्तों, अगर आपने लेक्चर पूरा अटेम्प्ट किया है तो आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। मैं नहीं, नहीं बोलूंगा कि भाई समझ में नहीं आएगा, क्योंकि मुझे खुद पर विश्वास है और तुम पर विश्वास है। अगर इस वीडियो का रिस्पॉन्स बढ़िया जबरदस्त रहा दोस्तों, तो मैं आगे जो है पूरी पटवारी का सिलेबस आपको करवाने वाला हूँ reasoning का। मेरा वादा है दोस्तों, पेड कोर्स में जितना बढ़िया से नहीं पढ़ा होगा मैं आपको एज ए फ्री में पढ़ाऊंगा यहाँ पर, ठीक है। करना क्या है दोस्तों, जब भी ये वीडियो आपको पसंद आए पूरा देखने के बाद आपको क्या करना है कि एक पटवारी अपना भाई दस पटवारी को इस वीडियो को शेयर करेगा, ठीक है ना दोस्तों, समझ रहे हैं ना मेरी बात। दस को आप शेयर करेंगे और इसी के साथ मुझे कमेंट करके बताएंगे कि हाँ सर बढ़िया लगा है, आप जो है एक बार हमें इसका पूरा सिलेबस करवा दीजिए। तो ये आपके ऊपर है, आप मेरे से अगर चाहते हैं कि मैं पूरा सिलेबस कराऊं तो प्लीज रिक्वेस्ट है कि आप जो है एक पटवारी भाई हमारा जो है दस पटवारी को इसे शेयर करेगा। ईयरफोन है तो ईयरफोन लगा करके बैठ जाइए, नोटबुक पेन है तो नोटबुक पेन लेकर के बैठ जाइए दोस्तों, बहुत जबरदस्त सेशन होने वाला है, गारंटी है दोस्तों पांच नंबर में आपको इसे दिलवाऊंगा, ठीक है। अब देखिए ये वाला आपको जो एक उदाहरण ऐसे दे दिया जाता है, तो इसको सबसे पहले हम बेसिक से समझते हैं दोस्तों कि इसमें बेसिक क्या है। देखिए, क्योंकि बेसिक बिना मजा नहीं आएगा, है ना। इनपुट आउटपुट पढ़ रहे हैं हम, इनपुट आउटपुट। अब मान लीजिए कोई दोस्तों, मान लीजिए कोई एक मशीन है, इस मशीन के अंदर आप कुछ दे रहे हैं दोस्तों, तो इसे बोलते हैं इनपुट, और जो बाहर निकलता है इसे बोलते हैं दोस्तों आउटपुट। क्लियर है ना दोस्तों, क्लियर है। अब देखिए मैं इसके अंदर कोई एक सीरीज जैसे डालता हूं, आठ दस दो सात बारह अट्ठाईस और पंद्रह, ये सीरीज मैंने पूरी डाली है दोस्तों। अब होता क्या है, ये मशीन दो तरीके से कार्य कर सकती है इसमें, या तो इसको आरोही क्रम में जमाएगी, आरोही क्रम में, या फिर ये जमाएगी अवरोही क्रम में, अवरोही क्रम में, ठीक है दोस्तों, यानी घटते हुए क्रम में या आरोही क्रम में, बढ़ते हुए क्रम में जमाएगी। अब क्या करेगी, जैसे ही आपने इनपुट डाला दोस्तों, इस मशीन की एक खासियत है, ध्यान रखिए, एक बार में एक संख्या को ही इधर उधर करेगी, समझ लेना ध्यान से, एक बार में एक संख्या को ही बदलेगी। अब जब इसके अंदर डाला तो मान लीजिए अवरोही क्रम में चल रही है, मान लीजिए अवरोही क्रम में, यानी कि अवरोही में मतलब है कि घटते हुए क्रम में, तो इसका मतलब घटते हुए क्रम में तो यहां तो सबसे बड़ी संख्या आएगी। इसने क्या किया, इस पूरी सीरीज को पढ़ा दोस्तों इस मशीन ने, और सबसे बड़ी संख्या लिख दी यहां पर अट्ठाईस सबसे पहले, और बाकी बची हुई पूरी सीरीज को as it is same to same वापस लिख दिया यहां से आठ से लेकर के आठ दस दो सात बारह। अब देखिए बारह के बाद अट्ठाईस, अट्ठाईस तो इसने पहले लिया ही है, इसलिए यहां पर क्या आ जाएगा पंद्रह। क्लियर है ना। तो ये तो हो गई दोस्तों आपकी जो है चरण फर्स्ट।
है ना, स्टेप फर्स्ट बोलते हैं, चरण फर्स्ट हो गया। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर चरण सेकंड की, कि सेकंड के अंदर क्या होगा। अब सेकंड के अंदर जो इस मशीन है दोस्तों, इस मशीन मशीन के अंदर इनपुट कौन सा आएगा, समझना मेरी बात, ये वाला इनपुट। अब दोस्तों ये वाला इनपुट नहीं आएगा, अब नया बन गया है, नया बन गया तो नया कौन सा है दोस्तों, 28, 8, 10, 2, 7, 12 और 15। क्लियर है दोस्तों। अब इसके अंदर जैसे ही देखेगा ये तो 28 तो पहले से ही था, इसने क्लियर कर लिया था। अब ये यहाँ पर क्या लेकर के आएगा दोस्तों, 15 सबसे बड़ी संख्या, तो 15 को यहाँ लेकर के आ जाएगा, है ना। एक बार मैंने बताया था एक संख्या को ही चेंज करेगा, तो 15 के बाद जो एज it is वापस है सेम टू सेम यहाँ से रख दीजिए आप, ये 8 से लेकर के वापस रख दीजिए, तो क्या आ जाएगा दोस्तों, 8, 10, 2, 7 और 12। अब बात करते हैं दोस्तों हम तीसरे चरण की, समझना चरण तीसरा। अब तीसरे चरण के अंदर दोस्तों यहां पर देखेंगे तो ये वाली संख्या जो आएगी इस मशीन के अंदर, मशीन इसे फिर से जमाएगी अवरोही क्रम में, तो 28 है दोस्तों यहां पर और ये 15 है, ये तो ऐसे कैसे ही है। अब क्या होगा ना दोस्तों, यहां पर ये 12 जो है दोस्तों, अब 12 आगे आगे आ जाएगा, यहाँ पर ये 12 आ गया और बाकी ये बचे हुए इनको वापस जमा दीजिए, 8 आ जाएगा ऐसे ही, 10 आ गया दोस्तों और 2 आ गया और 7 आ गए। क्लियर है ना। फिर ये मशीन गई आगे वापस, क्योंकि एक बार में इसे एक ही संख्या को चेंज करना है इसीलिए। अब कौन सा आ गया दोस्तों, चरण आ गया यहाँ पर चौथा चरण। अब चौथे चरण में ये देखिए 28 तो है यहाँ पर, 15 ऐसा कैसे ही है। अब इसके बाद क्या करेगा, 12 भी ऐसा कैसे ही है। अब ये 10 को उठा करके यहाँ आगे लेके आएगा, ये 10। अब क्या बचा हुआ दोस्तों, 8 बचे, 2 और 7 बचा है, यहाँ हो गया 8, यहाँ हो गया 2 और यहाँ हो गया दोस्तों 7। क्लियर है दोस्तों। अब चलते हैं हमारे चरण चार की, 5 की ओर। देखिए सबसे पहले मैं टप इसलिए करा रहा हूं, यहाँ पर 5 चरण में चाहता दो चरण के अंदर ऐसा एग्जाम्पल लेके खत्म कर दिया, लेकिन मजा नहीं आता दोस्तों, क्लियर नहीं होती ये चीजें, इसलिए हिम्मत रखिए, हिम्मत मत आ रही है, 5 नंबर पक्के होने वाले हैं आपके इससे, ठीक है। अब इस चरण के अंदर यहाँ इस मशीन में कौन सा इनपुट डलेगा दोस्तों, ये वाला इनपुट डलेगा। तो जैसे डला तो देखिए इसने 28, 15 और 12 और 10 को तो इसने पहले से ही सेट कर रखा है। अब किसको सेट करेगी दोस्तों, ये यहाँ पर देखा जाए तो 8 तो देखिए यहाँ पर ऑलरेडी ऐसा कैसे ही है, 8 तो वैसे ही जम गया। अब आ जाएगा 7 यहाँ पर दोस्तों, ये 7, 7 आते ये 2 इसके पीछे चला जाएगा दोस्तों, ठीक है। क्लियर है दोस्तों, ये 2 इसके पीछे आ गया। तो टोटल जो है 5 चरण के अंदर ये पूरा प्रोसेस हुआ है, जिसके अंदर ये अवरोही क्रम में अब जम गया है, अवरोही क्रम। यहाँ देखिए, देखिए 28 से छोटा 15, 15 से छोटा 12 से छोटा 10 और फिर 8 7 2। क्लियर है दोस्तों। यानी ये मशीन दोस्तों एक चरण के अंदर सिर्फ एक संख्या को ही चेंज करती है। क्लियर है, इसमें कोई सा भी कंसेप्ट लग सकता है। अब मैंने आपको जो है यहां पर दिया है दोस्तों, यहां पर कुछ मैंने आपको नंबर्स दिए हैं, यहां पर अल्फाबेट भी हो सकते हैं, जैसे how are you, है ना, how are you. अब इस how are you का क्या है, ये इनपुट बनेगा तो आउटपुट क्या निकलेगा। अब आउटपुट के अंदर हो सकता है कि एबीसीडी में ए पहले आता तो ये ए वाला पहले आ जाएगा, इस प्रकार से। तो अलग अलग क्वेश्चन करेंगे तब आपके दिमाग के अंदर क्लियर हो जाएगा कि हाँ सर इनपुट आउटपुट ये होता है। अब देखिए होता क्या है ना दोस्तों, इसके अंदर समझिए मेरी बात को ध्यान से समझना, जो बच्चा ध्यान से समझ लेगा उसकी तो यहाँ पर नैया पार है दोस्तों। अब यहाँ पर दोस्तों एक उदाहरण दिया जाता है, इस उदाहरण को आपको समझना होता है।
समझना होता है कि भाई ये कहना क्या चाह रहा है। इसी उदाहरण के अनुसार दोस्तों आपको प्रश्न जो है एक दो तीन चार पांच इस प्रकार से दिए जाते हैं। अगर आपको ये उदाहरण दिया हुआ समझ में नहीं आता है दोस्तों तो ये प्रश्न आपसे नहीं होंगे, क्योंकि ये इनसे ही जुड़े हुए होते हैं। तो इस उदाहरण के अंदर देखेंगे दोस्तों आपको तो ये बोल रहा है एक इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण नियमों के एक सेट के अनुसार एक विशेष क्रम में चरण दर चरण संख्याओं को पुनर्व्यवस्थित करता है। अंतिम परिणाम प्राप्त होने पर उपकरण बंद हो जाता है, यानी कि लास्ट बार में आते ही ये मशीन बंद हो जाएगी। इस स्थिति में उपकरण चरण पांच पर बंद होता है। देखिए यहाँ पर चरण देखिए एक दो तीन चार पांच, पांच चरण है टोटल दोस्तों। अब यहाँ पर इनपुट की बात करें दोस्तों, सबसे पहले मशीन के अंदर ये दिया गया, जैसे मैंने आपको अभी समझाया था, सबसे पहले हमने क्या दिया था, ये वाला। तो इसी प्रकार से इसके अंदर क्या दिया है दोस्तों, यहाँ पर इनपुट ये वाला दिया है। अब ये क्या कर रहा है आपको समझना है कि चरण फर्स्ट में जो है, जैसे ये मशीन थी दोस्तों, इस मशीन के अंदर यहाँ पर इसने इनपुट दिया है पिचासी सोलह छत्तीस चार उन्नीस सत्तानवे तिरसठ और नौ। क्लियर है दोस्तों। अभी आउटपुट यहां पर ये लेकर के आई चरण फर्स्ट में ये वाला, तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, सबसे बड़ी संख्या यहाँ पे सत्तानवे, तो सत्तानवे को सबसे पहले लेकर के आ गया। क्लियर है। ये देखिए सत्तानवे सबसे बड़ी संख्या है, यहाँ पर ये सबसे बड़ी संख्या को सबसे पहले मशीन ने सेट कर दिया। अब ये बची हुई वापस सारी संख्याएं हैं यहाँ पर, ये देखिए सारी इन संख्याओं को मशीन ने वापस पीछे छोड़ दिया। क्यों? हमने पता है कि मशीन एक बार के अंदर एक चरण में सिर्फ एक संख्या को चेंज करती है। ये देखिए पिचासी सोलह छत्तीस चार उन्नीस तिरसठ जीरो नौ, ये ऐसा कैसे ही बच गया। अब जब ये मशीन इस चरण सेकंड के लिए ये इनपुट काम आएगा दोस्तों पहले वाला, तो इसके अंदर जैसे ही मशीन ने देखा कि भाई पिचासी तो ऑटोमेटिक यहाँ सेट हो गया, पिचासी से यहाँ देखिए कोई बड़ी संख्या नहीं है। तो अब इस चरण के अंदर देखेंगे सेकंड चरण में किसको लेकर के आएगी, सबसे बड़ी संख्या कौन है, तिरसठ। ये तिरसठ को देखिए पास में लेकर के आ गई, और यहां से जो संख्याएं बची हुई दोस्तों इसको वापस इसे एज इट ऐसे रख दिया। देखिए सोलह ऐसे ऐसे ही, छत्तीस ऐसे ही, चार ऐसे ही है, उन्नीस ऐसे ही, तिरसठ जो है यहाँ आ गया था, तो इसके बाद ये नौ ऐसा कैसे ही दोस्तों यहाँ पर। क्लियर है दोस्तों, क्लियर है ना? यानी कि हमने जो है काम यहाँ तक तिरसठ तक कर लिया है। अब दोस्तों अगर आगे चले हम यहाँ पर तीसरे चरण में, तो दूसरा वाला जो चरण है इसका इनपुट यहाँ काम आएगा मशीन के अंदर। तो तिरसठ तक तो मशीन को पता है कि मैंने काम कर लिया है, अब इसमें से ढूंढेगी मशीन, इनमें से तो मशीन ने ढूंढा कि भाई छत्तीस जो है सबसे बड़ा है, छत्तीस को कहाँ लेकर के आ गई यहाँ पर। क्लियर है। अब बाकी बचा हुआ कौन है, सोलह है, तो सोलह यहाँ आ जाएगा, चार ऐसा ऐसे यहाँ आएगा, उन्नीस यहाँ और नौ यहाँ। क्लियर है दोस्तों, आगे चलें। अब यहाँ पर चरण तीन है, किसके लिए काम आएगा, इनपुट के लिए, चरण चार के लिए काम आएगा। यानी ये पूरी संख्या तो मशीन में जैसे ही इस सारी संख्याओं को डाला दोस्तों, समझना, तो मशीन को पता है कि भाई मैंने जो है काम यहाँ छत्तीस तक तो कर रखा है, तो ये छत्तीस तक मशीन ने कार्य कर रखा है, तो ये इसे अब चेंज नहीं करेगी। अब यहाँ पर इन चारों में से ढूंढा इसने, तो भाई उन्नीस सबसे बड़ा है, तो उन्नीस को ये यहाँ लेकर के आ गए। क्लियर है दोस्तों। अब सोलह यहाँ आ जाएगा, चार यहाँ आ जाएगा और नौ यहाँ का ही रह जाएगा। अब क्या होगा, उन्नीस तक तो इसने कार्य कर लिया है, तो ये चरण जो है चौथा पांच के लिए इनपुट के तौर पर कार्य करेगा दोस्तों।
तो यहाँ पर देखेंगे हम तो 19 ही आ गया और ये देखिए 16 जो था यहाँ पर, ये 16 तक कार्य कर लिया था दोस्तों। अब ये क्या करेगा, चार और हमारा नौ बचा हुआ था तो नौ को सबसे आगे लेकर के आ जाएगा और चार पीछे चला जाएगा। तो टोटल दोस्तों यहाँ पर पांच चरण है ना, पांच चरण के अंदर पूरा प्रोसेस हुआ है, यानी कि ये कौन से क्रम में इन्हें जमा रखा है दोस्तों, यहाँ पर देखा जाए तो ये अवरोही क्रम में जमा रखा है। अवरोही क्रम, अवरोही क्रम का मतलब क्या होता है दोस्तों, घटते हुए क्रम में, घटते हुए क्रम में। यानी अब इतना टाइम इसे क्यों लगा दोस्तों मशीन को, समझिए मेरी बात। मैंने बताया था कि एक बार में सिर्फ एक संख्या वो चेंज करेगी, इसलिए इसे लगा है। अब समझना मेरी बात, आपने ये समझ लिया है कि सर ये जो पूरा प्रोसेस हो रहा है सर, इसके अंदर तो सर अवरोही क्रम चल रहा है, बिल्कुल सही कहा आपने। अब जितने भी क्वेश्चन इससे रिलेटेड देगा दोस्तों, सब में आपको अवरोही क्रम लगाना है, बस ये हो गया आपका काम दोस्तों, क्लियर है यहाँ पर। अब देखिए दोस्तों आगे, ये खाली पेज है, ये आपका रहा पहला क्वेश्चन, ठीक है। पहला क्वेश्चन आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको इनपुट दे रखा है, ये आपका इनपुट है दोस्तों, और इस इनपुट के तहत आपको जो है आउटपुट निकालना है, और ये बोल रहा है कि कौन सा चरण थर्ड होगा। यहां पर तीसरा चरण आएगा, वो इनमें से कौन सा मैच हो रहा है दोस्तों, तो हमें पता है कि सबसे पहले आपका इनपुट क्या है, इनपुट आप कैसे अटेम्प्ट करना है देखिए, नौ, पच्चीस, सोलह, तीस, बत्तीस, अठारह, सत्रह और छह। अब मशीन के अंदर आपने ये लाइन डाली है तो हमें पता है कि वहां उदाहरण में उसने अवरोही क्रम कर रखा था, तो हम भी अवरोही क्रम करेंगे दोस्तों। तो यहां हम करेंगे चरण पहला, चरण पहला, चरण पहले के अंदर जैसे ही मशीन के अंदर डाला, मशीन समझ गई कि भाई बत्तीस सबसे बड़े है तो बत्तीस को पहले लेके आना है, ये बत्तीस लेके आ गई, और बाकी को आप ऐसे ऐसे ही डाल दीजिए, नौ को ऐसे डाल दिया, पच्चीस, सोलह, तीस, अठारह, सत्रह और छह। क्लियर है दोस्तों। अब चले आगे, चरण जो है, चरण हम सेकंड पे चलते हैं। सेकंड चरण के अंदर क्या होगा ना दोस्तों, पहला चरण है यही इनपुट की तरह कार्य करेगा, यानी ये पूरी लाइन है दोस्तों, इस पूरी लाइन को मशीन के अंदर डाल दो, तो डालने पर इसे पता है कि बत्तीस को तो इसने अरेंज कर लिया, बत्तीस को तो पहले ही लेके आ गई। अब इनमें से बचे हुए में से ये ढूंढेगी सबसे बड़ा कौन है, तो यहाँ पर तीस है, तो ये तीस को यहाँ लेकर के आएगी। जैसे ही एक बार एक संख्या को तीस को यहाँ लेकर के आएगी दोस्तों, इस जगह पर, यहाँ पर लाते ही अब दूसरी जो बची हुई संख्या इनको ऐसे कैसे रख दे, क्यों कि एक चरण में सिर्फ एक ही संख्या को लाती है। ये नौ को आपने ऐसे ऐसे रख दिया, ये पच्चीस को ऐसे रख दिया, यहाँ पर सोलह को ऐसे ऐसे रख दिया, फिर अठारह, सत्रह और जीरो छह। ठीक है दोस्तों, चरण दो कंप्लीट है। अब चरण थर्ड पर चलते हैं दोस्तों। जैसे ही चरण थर्ड पर गए तो यहाँ पर चरण दो का इनपुट इसके अंदर डालेंगे, यानी दो की जो लाइन है दोस्तों पूरी मशीन के अंदर डालेंगे। मशीन को पता है कि भाई बत्तीस और तीस को तो मैंने सेट कर रखा है, अब किसको ढूंढेगी, यहाँ से नौ से पकड़ करके लाएगी ये। जैसे ही नौ से पकड़ेगी तो इसके पास पता है कि भाई पच्चीस सबसे बड़ा है, तो ये पच्चीस को यहाँ रख देगी। उसके बाद ये नौ तो ऐसे कैसे ही बचेगा दोस्तों, नौ ऐसे कैसे रह जाएगा, सोलह आ जाएगा, फिर अठारह आ जाएगा, सत्रह और जीरो छह। क्लियर है दोस्तों। तो ये बात कर रहा था दोस्तों यहाँ पर चरण तीन कौन सा होगा, तो चरण तीन हमारा ये है। तो चरण तीन में देखिए बत्तीस आना चाहिए, तीस आना चाहिए, पच्चीस आना चाहिए, बत्तीस, तीस, पच्चीस। क्या और किसी में है क्या? यहाँ पे भी नहीं है, बत्तीस और तीस है लेकिन यहाँ पच्चीस नहीं है तो ये गलत है। बत्तीस, तीस, पच्चीस होना चाहिए, यहाँ तीस नहीं है तो ये गलत है, यहाँ पर पच्चीस नहीं था ये भी गलत है।
बत्तीस, तीस और यहाँ पच्चीस नहीं है तो ये भी गलत है। ऑप्शन आपका ए वाला राइट है और इसे वैसे ही पूरा मिलाएंगे आप तो यहाँ पर देखेंगे तो बत्तीस तीस पच्चीस हो रहा है, बत्तीस तीस पच्चीस हो रहा है, नौ सोलह अठारह, नौ सोलह अठारह और सत्रह और छह, ये सत्रह और छह। दोस्तों ठीक है, ये आपका ए ऑप्शन इसमें राइट है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों। आपको क्या करना होता है ना दोस्तों, यहां पर सिर्फ और सिर्फ यहां पर आपको ये उदाहरण जो दिया जाता है पहली बार में, इसे समझना होता है, इसे समझना होता है कि भाई इसके अंदर ये क्या कह रहा है। तो हमें पता है कि अवरोही क्रम में चल रहा था, तो हमने भी वहां बिना सोचे समझे क्या कर दिया, इस क्वेश्चन के अंदर अवरोही क्रम लगा दिया हमने और इससे हमारे आंसर आ गए। क्लियर है ना दोस्तों? आगे चले। अब समझ में आ रहा है तो प्लीज यार लाइक कर देना और धड़ाधड़ इसे शेयर कर देना अपने जितने भी ग्रुप हो यार उसके अंदर, धमाल मचा देंगे patwari के अंदर, गारंटी है दोस्तों। ठीक है, अब चलते हैं आगे दोस्तों। यहां देखते हैं दिए गए इनपुट के लिए अंतिम चरण कौन सा होगा, यानी मशीन को चलाते रहना, अंतिम चरण कौन सा होगा। तो दोस्तों यहां देखते हैं इनपुट हमारे पास क्या है। देखिए इनपुट क्या है, समझना मेरी बात, सोलह नौ पच्चीस सत्ताईस छह और पांच। जैसे ही हमने डाला तो ये इनपुट तो चरण पहला आ जाएगा दोस्तों। अब करना क्या है, उदाहरण में दिया हुआ था कि अवरोही क्रम में चलना है, तो इन सब के अंदर अवरोही क्रम ही लगेगा, क्योंकि एक से लेकर के पांच तक क्वेश्चन है दोस्तों, ये उसी उदाहरण के तहत दिए गए। ठीक है, जैसे ही मशीन के अंदर डाला दोस्तों, मशीन किसको पकड़ेगी इस पूरी लाइन में सबसे बड़ी संख्या को, तो बड़ी संख्या तो दोस्तों सत्ताईस है, सत्ताईस है तो सत्ताईस को पकड़ते ही फिर ये सारे को जो है एक बार वापस रख दे। क्यों, एक बार में सिर्फ एक संख्या को लेके आती है, ये सबसे बड़ी संख्या है तो इसको आगे लेकर के आएगी, तो ये सत्ताईस आ गया। फिर ये देखिए सोलह और नौ और पच्चीस और जीरो छह और पांच को आप ऐसे कैसे लिख दीजिए। क्लियर है ना दोस्तों? अब बात करते हैं हम चरण सेकंड की। सेकंड चरण में क्या होगा ना दोस्तों, पहला चरण है यही इनपुट मशीन के अंदर डालेंगे तब आएगा। अब इस पूरे को जो है मशीन के अंदर डाला तो मशीन को पता है कि भाई सत्ताईस को तो मैंने पहले से ही जो अरेंज कर दिया, आगे लेकर के आ गई। अब ये कहां से पकड़ेगी, सोलह से। सोलह से दोस्तों शुरू करेगी, सोलह से इसने देखा कि पच्चीस सबसे बड़े है तो पच्चीस को यहां लेकर के आ जाएगी। फिर यहां पर जो है सोलह और जीरो नौ इसको ऐसा ही ऐसे ही रख देगी। ठीक है, ये वाला हो गया। अब चरण तीन की ओर चलते हैं दोस्तों। चरण तीन, अब चरण तीन में क्या है, चरण दो ही जो है दोस्तों यहाँ पर तीन में काम आएगा, यानी इस पूरी लाइन को जो क्या करेगा, इनपुट के तौर पर मशीन लेगी और आउटपुट निकालेगी। तो मशीन को पता है कि भाई मैंने सत्ताईस और पच्चीस को तो जमा दिया, अब मुझे जमाना है सोलह से लेकर के पांच तक। तो यहाँ देखेंगे मशीन को पता चला कि भाई सोलह तो वैसे ही जमा हुआ है यहाँ पर, क्योंकि सोलह को तो बिना इधर उधर किए हुए सोलह तो वैसे ही जमा हुआ है। अब क्या करेगी दोस्तों, ये नौ से लेकर के छह और पांच के अंदर जमाएगी। तो सबसे बड़ी संख्या क्या है दोस्तों, समझेंगे आप यहाँ पर, तो यहाँ नौ है, क्लियर है ना, नौ है सबसे बड़ी। इसमें भी देखेंगे तो छह है और पांच है। मुझे बताओ यहां तक, यहां पर देखेंगे हम तो यहां मुझे बताओ अवरोही क्रम बन गया नहीं बन गया, अवरोही क्रम, अवरोही क्रम यहीं तक कंप्लीट हुआ कि नहीं हुआ चरण सेकंड तक, बताइए मुझे, क्या इस चरण की यहां पर जरूरत थी क्या? आप बोलेंगे सर नहीं थी। क्यों? सत्ताईस सबसे बड़ा, उससे छोटा पच्चीस, उससे छोटा सोलह, उससे छोटा नौ, उससे छोटा छह और पांच, यानी कि चरण सेकंड के अंदर ही ये कंप्लीट हो गया।
आगे मुझे बताओ आप इस चरण में आगे क्या करेंगे, आप किसको लेकर के जाएंगे? आप मुझे बताइए, जब ये अवरोही क्रम में वैसे ही जम गया है बड़े से छोटे की ओर, सेकंड चरण में आते आते ही जम गया, तो क्या तीसरे की जरूरत है क्या? गुरुजी नहीं है। इसका मतलब इसका अंतिम चरण कौन सा होगा दोस्तों? चरण सेकंड। ये देखिए सेकंड वाला। क्लियर है दोस्तों? क्लियर है तो एक बार लाइक कर देना वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना यार पटवारी भाइयों, आपका भाई आपको पटवारी बना के जरूर छोड़ेगा अगर आपका साथ रहा तो। ठीक है, अब चलें आगे। देखिए इसमें देखिए नीचे दिए गए इनपुट के लिए चरण पांच का आउटपुट क्या होगा? भाई साहब पांच चरण तक इसे निकालना है, ठीक है ना। इसकी सौ ट्रिक भी बताऊंगा मैं, लेकिन सबसे पहले आप समझ लीजिए यहाँ पर आपका इनपुट क्या है। देखिए यहाँ पर दोस्तों 25 देर का है, सभी के अंदर पांच नहीं देर का, इसलिए यहाँ पर है ना थोड़ा मिसप्रिंट है, यहाँ पर यहाँ 25 है दोस्तों, ठीक है। अब इनपुट है आपका दोस्तों 25 8 35 11 88 67 और 23। मैं फटाफट से करता हूं, ध्यान रखना, समझना इसके अंदर। जैसे ही आप इसे करेंगे दोस्तों तो ये आपका हो गया चरण पहला। तो चरण पहले के अंदर क्या करेगा, मशीन को अवरोही क्रम में चलना है, इसे पता है अवरोही क्रम में सबसे बड़ी संख्या ढूंढेगी यानी अट्ठासी। जैसे ही अट्ठासी आया, एक बार पकड़ के आगे ले आई तो ये बची हुई संख्या को वापस ऐसा कैसे लिख देगी, यानी कि 25 8 35 11। अब 11 के बाद डायरेक्ट सत्तासठ, क्योंकि अट्ठासी को तो आगे लेके आ गई, तो सत्तासठ 23। अब चरण हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर चरण सेकंड की। तो सेकंड के अंदर क्या है, पहले ही चरण काम आएगा इनपुट के लिए, तो इसे पता है अट्ठासी तो इसने आगे लेकर के आ गई। अब ये किसको लेकर के आएगी, अब ये 25 से लेकर के यहाँ जांच करेगी, तो यहाँ सत्तासठ है, ये सत्तासठ को लेकर के आएगी, ठीक है दोस्तों। जैसे ही सत्तासठ को लेकर के आएगी, आने के बाद ये 25 से वापस यहाँ जमा देगी, जीरो आठ पैंतीस ग्यारह तक आते ही फिर 11 से डायरेक्ट 23 पे चली जाएगी, क्योंकि इसे पता है सत्तासठ को मैं आगे लेकर के आ गई। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर चरण थर्ड की। थर्ड चरण के अंदर देखेंगे दोस्तों तो ये सेकंड चरण है, इसी का इनपुट इसके अंदर आएगा, यानी पूरी लाइन जो उस मशीन के अंदर वापस जाएगी। मशीन को पता है मैंने अट्ठासी और सत्तासठ को तो मैंने क्या कर दिया, एक जगह जमा दिया। अब 25 से स्कैन करेगी दोस्तों 23 तक, यानी कि इसे पता चल गया 35 सबसे बड़ी संख्या है। 35 को आगे ला करके फिर 25 यहाँ लिख दिया, 25 यहाँ लिख दिया और फिर ये आगे यहाँ पर है ना 35 जैसे ही आगे लेकर के आगे दोस्तों यहाँ पर ये 25 से वापस ऐसा ऐसे लिखेंगे तो 25 8 11 और 23। क्लियर है दोस्तों। अब चले आगे चरण हम चार की बात करते हैं। चरण चार की जैसे ही बात करी दोस्तों हमने, तो इस मशीन को पता है कि भाई तीन का इनपुट लेना है मुझे, तो यानी इसने अट्ठासी को तो स्कैन कर लिया है, सत्तासठ को कर लिया, पैंतीस को कर लिया। अब 25 आप देखेंगे तो इन चारों में से वैसे ही 25 बढ़ा है, तो यार ये 25 तो वैसे ही आ रहा है ना, यहाँ पे 25 तो वैसे ही आ रहा है, मशीन कौन सा यहाँ लेकर के आ रही है, 25 तो वैसे ही सीक्वेंस में वैसे ही बैठ गया है। तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, यहाँ पर ये 23 है, इन तीनों में से 23 आएगा यहाँ पर, ये 23 और 8 और 11 ऐसे कैसे रखना है। क्लियर है दोस्तों, क्लियर है ना। अब चलते हैं दोस्तों लास्ट हमारा चरण पांच की बात कर रहा था, पांच पे चलते हैं। तो ये अट्ठासी इसने स्कैन कर लिया, सत्तासठ कर लिए, पैंतीस कर लिए, पच्चीस कर लिया, तेईस हम आगे लेकर के आ गए। इन दोनों में से स्कैन करना था तो ग्यारह जो है यहाँ आ जाएगा और आठ आपका बचा हुआ यहाँ हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों, क्लियर है ना। यानी कि आपका ये हो गया चरण पांच, ठीक है। अब ये किसमें मिल रहा है, अट्ठासी सत्तासठ पैंतीस, यहाँ पर देखिए अट्ठासी सत्तासठ पैंतीस है क्या? नहीं है। अट्ठासी सत्तासठ पैंतीस यहाँ तक तो चल रहा है। फिर पच्चीस तेईस है ना, ये पच्चीस तेईस सभी में चल रहा है। देखिए अट्ठासी सत्तासठ पैंतीस पच्चीस तेईस यहाँ तक पता नहीं चल रहा है। यहाँ देखेंगे तो देखिए ग्यारह और आठ, ग्यारह और आठ सिर्फ बी वाले ऑप्शन के अंदर है। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों ये गलत कर रखा है इसने, इसलिए ये ऑप्शन नहीं होगा। क्लियर है दोस्तों? तो ये आपका चरण हो गया दोस्तों पांचवा चरण, ठीक है। अगर इसमें हम शॉर्ट ट्रिक की बात करें दोस्तों, आप बोलेंगे कि सर इतना वहां पर टाइम लगेगा क्या? टाइम नहीं लगेगा, ये आपके दिमाग के ऊपर है, जितनी प्रैक्टिस करेंगे धड़ाधड़ से क्वेश्चन होगा। जैसे ही आपको पता है कि भाई ये हमारा इनपुट है, ठीक है दोस्तों, ये हमारा इनपुट है, तो आप क्या करेंगे चरण पहले के अंदर, चरण पहले के अंदर आप क्या करेंगे, आपको पता है कि यार जब इस तरीके से प्रोसेस आ जाएगा आपको पता चलेगा यार अट्ठासी सबसे पहले आ जाएगा, अट्ठासी यहाँ पर सबसे पहले आ जाएगा। अब सेकंड चरण की बात करें तो अट्ठासी के बाद क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पर सत्तासठ आ जाएगा, है ना, ये सत्तासठ आ जाएगा सेकंड चरण के अंदर। फिर अगर थर्ड की बात करें दोस्तों, जैसे ही थर्ड की बात करें तो अट्ठासी के बाद सत्तासठ है और सत्तासठ के बाद क्या हो जाएगा, यहाँ पर पैंतीस हो जाएगा, तो ये पैंतीस आ गया। अब जैसे ही पैंतीस आया आपके दिमाग में होना चाहिए पैंतीस हमने यहाँ पर लिख दिया, तो अब लाइन तो बार बार यहीं से चल रही है, तो पच्चीस तो ऑटोमेटिक इसके पास वैसे ही जुड़ गए, पच्चीस जुड़ गए। अब हम चार की बात करते हैं दोस्तों, तो अट्ठासी सत्तासठ आपका ऐसे कैसे रहेगा, पैंतीस और पच्चीस ऐसा कैसे रहेगा पच्चीस तक। अब यहां से बात करनी है हमें दोस्तों, आठ पैंतीस ग्यारह यहां से लेकर के तेईस सबसे पहले आएगा, ये तेईस आ जाएगा। और चरण लास्ट की बात करें दोस्तों, सबको यूज कर लिया हमने, सिर्फ आठ और हमारा क्या बचा है दोस्तों, ग्यारह बचा है, तो इसके अंदर क्या हो जाएगा, ये अट्ठासी सत्तासठ हो गया, पैंतीस हो गया, पच्चीस हो गया और तेईस हो गया। तो सबसे पहले क्या आ जाएगा, ग्यारह आएगा और आठ सबसे छोटा बाद में आएगा, है ना। मैं इसको सही से लिखता हूँ यहाँ पर, ये आपका हो गया आठ, ठीक है, ये गलत था ऑप्शन। तो इसका मतलब दोस्तों आपको समझ में आया, शॉर्ट ट्रिक में ऐसे होता है, विद इन ये आप जो है पांच सेकंड के अंदर कर सकते हैं दोस्तों। आप बोलेंगे गुरुजी मजाक करें, मजाक नहीं करें गुरुजी, प्रैक्टिस चाहिए होती है ऐसे क्वेश्चन के लिए। आप मैंने एक क्वेश्चन देखी, यहाँ पर आपको समझाया कितना टाइम लगा, लेकिन मुझे बताया क्या यहाँ पर टाइम लगा क्या गुरुजी, नहीं लगा। तो ये आपका शॉर्ट मेथड, आपको इसी पे चलना है दोस्तों। इसी प्रकार से अगर आप डायरेक्ट जो है लगातार प्रैक्टिस इसकी करते रहेंगे तो आप इस स्टेज पर पहुंच जाएंगे, ये मेरा वादा है आपसे दोस्तों, ठीक है। तो इसका ऑप्शन आपका कौन सा हो गया, बी वाला ऑप्शन आपका इसमें राइट है। चलें आगे दोस्तों, तो मैंने आपको इसमें शॉर्ट ट्रिक भी बता दी कि शॉर्ट में भी कैसे अटेम्प्ट करना है। अब दोस्तों यहां पर आपसे बोल रहा है ये कि नीचे दिए गए इनपुट में निम्नलिखित में कौन सा अंतिम चरण होगा। अब इसका अंतिम चरण निकालना हमें, यानी आपके पास इनपुट क्या है दोस्तों, इनपुट आपको दे रखा है तीन इकतीस तैंतालीस बाईस ग्यारह और जीरो नौ। तो यहाँ पर पहला अगर देखें चरण, हम पहले चरण में क्या आएगा, जैसे ही मशीन के अंदर ये लाइन डाली है, मशीन ने क्या किया, अवरोही क्रम में सेट किया, सबसे पहले जो है तैंतालीस को आगे लेके आए थे, मशीन को पता चलेगा भाई तैंतालीस सबसे बड़ा है, और फिर यहाँ इस लाइन से वापस ऐसा ऐसे ही रख दिया, तैंतालीस को बाहर निकाल दिया। तो ये जीरो तीन इकतीस बाईस, ग्यारह और जीरो नौ, ये हो गया दोस्तों। अब चरण सेकंड की बात करते तो सेकंड के अंदर क्या है, मशीन के अंदर अब ये लाइन डालनी पड़ेगी, इस लाइन को भूल जाओ। जैसे ही आप तीसरे पे चलेंगे तो दूसरा डालना पड़ेगा, चौथे पे चलेंगे तो तीसरे पे, यानी एक पीछे वाला, तो दूसरे पे चल रहे हैं तो पहली वाली लाइन इसमें इनपुट के तौर पर कार्य करेगी। अब जैसे ही मशीन को पता चला कि भाई यहाँ पर तैंतालीस तो मैंने यहाँ पर पढ़ लिए हैं, आगे लेकर के आ गई, यानी जीरो तीन से अब मुझे देखना है वापस, तो ये इकतीस को यहाँ पर आगे लेके आएगी, तो ये इकतीस आपका आ गया और जीरो तीन से वापस ऐसा ऐसे ये यहाँ पर रख देगी। क्लियर है दोस्तों। अब हम थर्ड की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर थर्ड की बात करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, इसमें थर्ड के अंदर यहाँ पर ये इनपुट काम आएगा, तो तैंतालीस और इकतीस तक तो इसने कर लिया था। अब तीन से लेकर के नौ तक जांच करी तो बाईस जो है सबसे बड़ा है, तो ये यहाँ पर लेकर गए बाईस, और बचे हुए तीन, ग्यारह और नौ को ऐसा ऐसे रख दिया। क्लियर है दोस्तों। अब चले आगे, यहाँ पर आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर लास्ट वाले की बात करते हैं, चरण की बात करें तो तैंतालीस इसने जो है स्कैन कर लिया था, इकतीस बाईस। अब क्या बचा है दोस्तों इसके अंदर आप देखेंगे तो ग्यारह है दोस्तों, इस ग्यारह को कहाँ लेकर के आएगी ये ग्यारह को दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा तीनों में देखिए तीन से नौ तक ग्यारह ही सबसे बड़ा है, यहाँ लेकर के आएगी तो ग्यारह हो जाएगा, बचे हुए तीन और नौ यहाँ हो जाएगा। क्लियर है। अब मुझे बताया क्या ये अंतिम हो गया, क्या नहीं हुआ? क्यों गुरुजी नौ भी तो आगे आना चाहिए, तभी तो जाकर के अवरोही क्रम बनेगा, वरना ये तो छोटा पहले आ गया, नहीं होना चाहिए, छोटा तो बाद में होना चाहिए। तो पांचवा क्रम क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर तैंतालीस से इकतीस बाईस ग्यारह तक तो स्कैन कर लिया था, अब इन दोनों में स्कैन करना था, इसको मशीन को जांच करनी थी, मशीन नौ को जो है आगे लेके आ गई, तो ये नौ आगे आ गया और तीन पीछे चला गया। तो टोटल आपके पास टोटल दोस्तों चरण कितने हो गए आपके पास, पांच हो गए। मुझे बताया क्या इसमें पांच है, ये तो दो देर के तीन में कंप्लीट नहीं होगा, चार में भी नहीं होगा, तो इनमें से कोई नहीं। क्यों कोई नहीं दोस्तों, क्योंकि यहां पर देखेंगे तो चरण पांच के अंदर ये दोस्तों कंप्लीट होगा। समझ में आ रहा है ना दोस्तों, घबराए नहीं, मैं आपको बताता रहूंगा, लगातार आपसे जुड़ा रहूंगा। बस आप इतना वादा कीजिए यार कि हाँ सर हम इसे शेयर करेंगे, धमाल मचा देंगे, तभी जाकर मैं आपको reasoning इसमें पूरी कराने वाला हूं दोस्तों। आप देखिए यहाँ पर ये बोल रहा है दोस्तों, यदि चरण चार का आउटपुट नीचे दिए गए अनुसार है तो इनपुट क्या रहा होगा। दोस्तों अगर इस प्रकार से आपसे उल्टा क्वेश्चन पूछ ले, देखिए आउटपुट आपको दे दिया गया है यहाँ पर, है ना, चरण चार दे दिया गया है, यानी कि सबसे पहले कुछ इनपुट यहाँ था, तो इनपुट यहाँ था तो पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा चरण यहाँ दे दिया गया है, ठीक है ना दोस्तों। ये आपको चरण दे दिया गया, चौथा चरण यहाँ दे रखा है आपको, ये बानवे, छियासी, इकहत्तर, उनसत्तर ऐसे करके लगातार अट्ठावन तक ये आपको दे रखा चरण। अब ये बोल रहा है दोस्तों इससे उल्टा चल के आप इस इनपुट तक पहुंचो कि इनपुट क्या होगा, तो दोस्तों ये संभव नहीं है, इसलिए निर्धारित नहीं कर सकते, क्योंकि कोई सा भी मेथड लग सकता है यार। आप में से बहुत सारे किसी और संख्या को पकड़ करके जमा देंगे, कोई और किस संख्या को पकड़ करके जमा देगा, तो शुरुआत में कौन सी संख्या कहां पर थी ये हम जांच नहीं कर सकते दोस्तों। बहुत सारे अलग अलग मेथड है, बहुत सारे इसके मेथड होते हैं अलग अलग, तो जरूरी नहीं कि कौन सी स्टेप में आएगा, कौन सा इसका जो है इनपुट रहेगा शुरू वाला, ठीक है दोस्तों। तो ऐसा जब भी क्वेश्चन आए तो निर्धारित नहीं किया जा सकता है दोस्तों। उम्मीद करता हूं ये क्लियर हुआ होगा। अगर यार क्लियर हुआ होगा तो प्लीज लाइक करें वीडियो को अपने दोस्तों के साथ। मैंने बताया था कि एक पटवारी जो है दस पटवारी के अंदर इसे शेयर करेगा दोस्तों, ध्यान रखना। और आप अगर चाहते हैं इसकी पीडीएफ प्राप्त करना तो आप टेलीग्राम पर जाइए, टेलीग्राम पर जाकर के दोस्तों A plus ACADEMY आपको लिखना है, A plus ACADEMY बिना स्पेस दिए हुए, वहां जाकर के आप इस पीडीएफ को जो है डाउनलोड भी कर सकते हैं, देख सकते हैं दोस्तों, ठीक करके। तो इसी के साथ अब मिलेंगे, थोड़ा गला भी सूख चुका है यार बोल बोल के, ठीक है। तो इसी के साथ मिलेंगे नए वीडियो में, इनपुट या आउटपुट के मैं और भी बहुत सारे क्वेश्चन लेकर के आने वाला हूं। बस इस वीडियो का रेस्पॉन्स जो है तगड़ा होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। सभी अपने सोशल नेटवर्किंग जितने भी आपके अकाउंट्स है धड़ाधड़ से शेयर कर देना इसे। इसी के साथ मिलेंगे दोस्तों हम नए वीडियो में, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।